नवी मुंबई की APMC मार्किट याड में प्याच की कीमते अब नीचे जा रही हैं मुख्य कारण ये है कि इरान से 20 टन शमता वाले 60 कंटेनर एक के बाद एक आ रहे हैं इन सभी कंटेनरों में कुल 4800 टन प्याज है इन नए प्याज के आने के साथ ही प्याज की कीमतों में गिरावट आनी शुरू हो गई है इससे पहले पितरपक्ष, सावन और नवरातरी में प्याज की डिमांड कम हुई थी जिससे कीमतों पर असर पड़ा था फिर भारी बारिश से प्याज की फसने और स्टॉक खराब हुआ जिससे प्याजी किल्लत हुई और अब सरकार बाहर से प्याज आयात कर रही है ऐसे में आने वाले दिनों में प्याजी कीमतों में और कमी आ सकती है प्याच किसानों ने मेहनत करके प्याच की बुवाई की थी लेकिन अब उनकी मेहनत पर मौसम प्याच के आयात की मार परती नजर आ रही है जिससे प्याच किसान काफी नाराज भी है आपको बता दें कि आयातित प्याज के साथ साथ सरकार ने अपने बफल स्टॉक से भी बजारों में प्याज उतारी हुई है वी रिपोर्ट, मार्केट टाइम्स, टी